हाई एवरीवन वेलकम तो क्रेटिव तनुषी चैनल तोड़े वी विल सी हाव तो आटो अपडेट मेटेरियल अवेलेबिलिटी इन है समरी शीट आज हम देखेंगे कि समरी शीट में जो मेटेरियल अवेलेबिलिटी है उसको किस तरह से अपडेट किया जाता है जो आटो से अपडेट मेटेरियल अवेलेबिलिटी इन हम एक सीनरीयो लेते है जहाँ पे वी मैनुफेक्ट्चर त्री ताइपस ओफ उनिट्स हम तीन तरह के युनिट बनाते और पांच से इच मतलो हरेका पांच करके बनाते जैसे युनिट वान का पांच हो गया युनिट पाँच हो गया और योनित त्री का पाँच हो गया फोर मैनुफैक्ट्रिंग योनिट वी निड़िए दिफरेंट पाँच फ्रॉम जो हम्में बनने के लिए का-डिफरेंट चोटे-चोटे पाँच हाये बनने के लिए जिसका हम कहते है पाँच नमबर तो which we specify as part number these parts are also been supplied by three different vendors तो यह जो part है वो हमें vendors देते तो हर एक part हर एक vendors देते तो जैसे जैसे vendors हमें भेजते हैं हम अपना excel sheet update करते हैं और पता लगाते हैं कि कितना material आ गया है और some material जब आ जाता है तब वो unit बनने के लिए तयार है तो आजन तो आजन विन अपने अपने के लिए तयार है तो हमारा objective क्या है तो हमारा objective क्या है तो हमारा objective is to create a summary sheet which updates the least part availability for completing the unit against supplier मतलब हर एक supplier कितना material दिया है और कितना बाकि है वो चेक करना हमारे पास excel sheet किस format में है तो हमारे जो extracted excel sheet है जो main table से है वो ऐसा है कि unit name जहां पे हमारे पास तीन units है unit 1, unit 2, unit 3 तो we have three units unit 1, unit 2 and unit 3 these are parts that are required for making the units यह parts चाहिए जिसको बनने के लिए वो है unit 1 के लिए चार पार्ट है unit 2 के लिए दो पार्ट है और unit 3 के लिए ऐसे चार पार्ट है यह क्या है this is not a full table this is a extract यह छोटा सा extract table का understand करने के लिए और यह हर एक part कौन सा है कि team A देता है supplier team B और team C भी है तो यहां पे team A और team B का extract किया है और इसका availability कासा है part 1 का 5 set का availability है part 3 का भी 5 set availability है part 4 का क्या है set 1 on set 2 का available है set 5 है set 3 or set 4 नहीं है so for part 4 what we can see is set 1 and set 2 is available however set 3 and set 4 is not available so this is a hazard table but we want to make it a summary कि how many materials are available for what set of units so our target हमारा कोशिश यह है रहेगा कि हमारा desired table ऐसा होना चाहिए कि जब हम team A सिलेक्ट करे तो unit 1, unit 2, unit 3 के total कितने होने चाहिए parts और उसके against में set 1, set 2, set 3, set 4, set 5 में कितने पार्स है जब हम B सिलेक्ट करें तो उसका total कितने होने चाहिए थे और यह automatically update हो जाए second, जब हम जब हम यह वाला table जब हम यह वाला table में कहीं पर भी कोई भी एक update करते हैं available करते, तो वो next table में automatically update होना चाहिए, तो यह table automatically updated हो जाना चाहिए, so let's start so if you can see this is our table जहाँ पर unit 1 से लेके unit 3 लिखा होआ है और responsibility और availability status भी दिया होआ है correct, so we have a table now we start making the summary first is हमारा कौन सा है responsibility, who is responsible अभी यहाँ पर क्या है तीम टीम से responsible टीम ए टीम बी और टीम सी तो हम यहाँ क्या करेंगे यहाँ पर एक यहाँपे डीटा में जाएंगे और वैलिडीटी परेड़ी टीम में जाने के बाद अल वैल्यूस के जग़ पर लिस्ट टीम ए टीम बी टीम सी होग्याँ तो नाव वी कन सी टीम ए टीम बी टीम सी वेरी गोड लुट का इत॥ हग gob, लाव टीम क्यू लाव Okeं, क्या है लाव किसे लुट किसे लोकषपान उ में, तोल पारत, को तोल एं करति का लग तेैंटराव श्हेफ unit 1, unit 2, unit 3 unit 1, unit 2, unit 3 Now 2nd is Total Parts últal Parts,3rd is set1, set2 ,set3, set4, set5 5, so we will take shortcut, set 1, 5, correct, very good, now total, total is equals to count ifs, what, so we select the unit name column, block it by pressing F4, F4 dhava ke block करते हैं, तो दीखिए, इदर $, $ आ गया, then, हम क्या करेंगे, A4, यहां पर Unit 1 जो है, A4 है, उसको सिलेट करते हैं, फिर ब्लॉक करते हैं, देन, निक्स्ट क्रेटर यह क्या है, टीम C होना चाहिए, तो, responsible पूरा लेंगे हम, उसको भी यह करते हैं, और, यह सेलेक्ट होना चाहिए, उसको ब्लॉक कर देते हैं, कर देन, टीम क्या करweg讃 और ब्लॉक करźच्ट कर देन, यहां, तो स psychiciene कर देखरेंस, पिर लेक्टर शुरूमा कर देन कर प्यक्यावा, तकाहिए ज़स्ट किता है, जब लेक्स्त। और यहाँ हेां फिृ क्रेंगे ये से तह इतना नाता ए है तो इतना अा ना jijıAc तो 5, so that is correct, absolutely correct, so formula is working perfectly correct, now यहाँ παaranव, we will do one change, small change see we want we don't want to write the same formula again and again so what we will do is we will not restrict this key and then we will drag and drop okay so you see everything had freeze except this see unit 2 what about unit 2 how many units are there only 1 correct so 1 is there what about unit 3 9 is there so 9 is there very good so so now by selecting this we can see the total number of parts are changing correct so c has unit 1 and unit 2 c is not supplying unit 1 and unit 3 so let's see one second if we select only c ha so only two parts of unit 3 so that is good so our formula is working perfectly okay now what we will do is we will find out how many available are there so how many available are there in set okay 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 so same formula equals to count ifs then first first is unit so we will select so we will select all the units correct then press f4 to freeze very good next what is our criteria our criteria is this cell unit 1 1 so then we press press 4 it freezes everything since we have to drag and drop this one so we will only remove the freeze part of this correct now next requirement is responsible so we have selected pressed f4 and which cell we have to select is this one then again press 4 f4 then what is our criteria how many available are available are there kitna available hai in set set one we select select we select set one so we select therefore therefore and what award is available available so गुड नाव हम अभी चेक करेंगे यूनिट वन पांच होने चाहिए थे और सेट वन के लिए सिर्फ तीन ही अवेलेबल है ऐसा फॉर्मूला बदा रहा है अभी हम चेक कर लेते हैं चलिए यूनिट वन उसके बाद कॉंसर रिक्वर्मेंटे ट में तो देखिए पांच होने चाहिए थे पांच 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 होने चाहिए थे तो वी निट फाइपर्स इन इस फाइपर्स हाँ हुआ हम दूड मार्स वह पांच है पांच वैबल चाहिए वाद कर वाद की काम चाहिए खांच पांच है तों निट and unit 3, 1 is missing, so out of 9, 8 is there, correct, we will come back to unit 1 again, see, for part 8, if we write, available again, will there be a change in formula, will there be a change in this status, yes, so now earlier it was 3, now it had become 4, we will see again, sorry, earlier it was 3, 5 out of 3, and now if I update this value, so it had automatically got updated, so this becomes your summary sheet, so you don't have to do anything here, once it is created, once it is created, you have to update it here and the summary sheet automatically gets updated, similarly for set 3, set 4 and set 5, what we will do is, first thing is, we will copy the entire formula here, now if you see, set 2, for set 2, it is E, for set 3, it is F, for set 4, it is G and for set 5, it is H, so what we will do is, we will copy the formula, and paste it here, and update D to E, ok, then this D to F, is F, because everything remains constant, except the row name is changing, see if row name is changing, the row name is changing, the row name is changing, the row name is changing, if A, this will become G, this will become G, this will become H, correct, so everything remains same, except the column name, so that is why we have changed it, now we will drag and drop, so now we will see whether everything is working perfectly or not, formulas are changing, we will take team A example and check all the parameters, so unit 1, we will only select unit 1 or unit 2, no, unit 2 everything is 1, so unit 3 we will see, because we have dragged it, so we will see, so we will see, for unit 3 total number is 9, we will select, first is team A, so this is team A, that is good, for unit 3, for unit 3 total parts are 9 in numbers, that is very good, now available for set 1 is 8, right, that is correct, sorry, so available for set 2 is 8, so we have 8 here, available for set 2, what is available for set 2, that is 4, we get 4 here, available for set 3 is 5, we get 5 here, available for set 4 is 8, so and available for set 5 is 9, so 9, so this is our summary sheet, so we have made a summary sheet, we have made a summary sheet, and this is your main table, this is your main table, where all you have to do is fill the data, and the summary sheet will automatically get updated, so we will read it, whatever you will see, whatever you will have added here, we are ready, so this is your main table, which is your main table, it is much more convenient, कि इसको और भी विजुवाराइज करने के लिए आप ग्राफिक ग्राफिक स्वेल्ट कर सकते कि इतना अना चाहिए और कितना है नहीं है करके, so that part will we can see afterwards, if you do like this tutorial please do like, share and subscribe to our channel, thanks, thanks a lot.